अच्छा, इस सवाल में हमें जो है तीन Complex number दिए हैं, तो तीनों के लिए हमने वेरीफाई करना है। तो ये एक पार्ट जो है वो तीन Complex number के लिए सॉल्व करना है। तो सबसे पहले Complex number ले लेते हैं हम लोग z, जो कि four minus three iota given है। अब इसमें बोला हुआ है कि आप निकालें Modulus ऑफ z। तो Modulus ऑफ z क्या होता है आपके पास, आ, अगर ये आपके पास ए प्लस बी iota ही है तो रियल पार्ट का स्क्वायर यानी कि फोर का स्क्वायर फिर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, ये जो जाएगा आपके पास Modulus ऑफ z हो जाएगा। तो ये जाएगा सिक्सटीन प्लस नाइन और आपके पास आंसर आ जाएगा अंडर रूट ट्वेंटी फाइव और आपके पास फाइव आंसर आ जाएगा। तो मॉड जेड जो है वो आपके पास फाइव के बराबर है। तो अब हम ने जो है माइनस जेड का निकालना है। तो माइनस जेड आपके पास किसके बराबर होगा, बोथ साइड मल्टीप्लाई करा दें माइनस से, तो हो जाएगा minus four minus minus plus three iota. अब इसका हम लोग निकाल लेते हैं माइनस जेड का Modulus. माइनस जेड, इसका रियल पार्ट जो है वो आपके पास है माइनस फोर, इसका स्क्वायर करेंगे, फिर प्लस इमेजिनरी पार्ट है आपके पास थ्री, इसका स्क्वायर करेंगे, तो माइनस फोर का स्क्वायर जो होगा वो आपके पास सिक्सटीन आएगा और इस तरह से ये भी आपके पास फाइव आ जाएगा। तो ये दोनों साइड्स तो बराबर आ गई। अब हम Conjugate कर लेते हैं। तो z हमारे पास जो है फोर माइनस थ्री iota है, तो इसका Conjugate जो होगा आपके पास वो होगा four plus three iota. Imaginary part का जो है वो आपके पास साइन चेंज हो जाता है, Conjugate में जो है सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का साइन हो जाता है। अब इसका जो है आप Modulus निकाल लें इसका z बार का, तो ये होगा फोर का स्क्वायर फिर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, तो ये भी आपके पास आएगा सिक्सटीन प्लस नाइन और ये भी आपके पास फाइव के बराबर हो जाएगा। अब एक लास्ट पार्ट कर लेते हैं कि ये Modulus जो है ये इसका नेगेटिव साइन हम लगा दें इसमें। तो ये जो ऊपर मॉड जेड लिखा हुआ है इसको बस मैं माइनस से मल्टीप्लाई करा देता हूँ, तो ये माइनस फोर हो जाएगा, माइनस थ्री iota हो जाएगा। फिर अब हम इसका जो है Modulus निकाल लेते हैं।
तो ये हो जाएगा माइनस फोर का स्क्वायर फिर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, तो ये आपके पास बराबर होगा सिक्सटीन प्लस नाइन और ये भी आपके पास फाइव के बराबर हो जाएगा। तो हमने z is equals to four minus three iota के लिए ये प्रूफ कर लिया। अब इसी तरह जो हमने z one के लिए भी ये प्रूफ करना है। अच्छा, इसी तरह इसको भी आप जो है z one के लिए सॉल्व कर लेंगे। तो z one हमें जो गिवन है वो है थ्री माइनस टू iota. तो अब हम इसका Modulus निकाल लेते हैं। Z1 का Modulus जो होगा वो होगा आपके पास थ्री का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, तो ये आपके पास हो जाएगा नाइन प्लस फोर जाएगा अंडर रूट थर्टीन। इसी तरह आप माइनस जेड निकाल लें, तो इसको भी माइनस से मल्टीप्लाई कराएंगे तो माइनस थ्री हो जाएगा और minus minus plus two iota हो जाएगा। फिर माइनस जेड का आप Modulus निकालेंगे तो वो आएगा माइनस थ्री का स्क्वायर रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, ये आएगा nine plus four under root thirteen. अच्छा, अब इसी तरह आप Conjugate निकाल लें। तो Conjugate जो होता है वो सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का आप साइन चेंज कर देते हैं। तो z1 था आपके पास थ्री माइनस टू iota, तो z बार जो हो जाएगा आपके पास थ्री प्लस टू iota हो जाएगा। तो z1 बार का भी हम लोग Modulus निकाल लेते हैं, तो ये होगा थ्री रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, तो ये भी वही आ गया। अब सबके सब ये बराबर आएंगे, यही प्रूफ करना है इसमें। फिर माइनस Conjugate हम कर लेते हैं कि जो भी हमने Conjugate लिया हुआ है इसको मैं माइनस साइन से मल्टीप्लाई करूं तो जो Conjugate है वो भी माइनस साइन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा और ये माइनस टू iota हो जाएगा। फिर अब इसका जो है हम लोग माइनस जेड वन बार का जो है हम लोग Modulus निकाल लेते हैं। अच्छा, फिर ये Z one bar minus Z one bar का जो है हम Modulus निकालते हैं तो वो आपके पास आएगा माइनस थ्री का स्क्वायर फिर प्लस माइनस टू का स्क्वायर तो ये भी थ्री थर्टीन आ जाएगा। अब ये सब के सब बराबर आ गए, तो यही इस सवाल में प्रूफ करना था हमने। जेड टू के लिए भी आपने यही करना है। जेड टू हमें गिवन है टू प्लस थ्री iota, और इसका Modulus निकालेंगे हम लोग, तो वो होगा आपके पास two square plus three square, हो जाएगा फोर प्लस नाइन, और ये अंडर रूट थर्टीन आ जाएगा। फिर इसी तरह उसमें नेक्स्ट ये लिखा हुआ है कि माइनस जेड टू का आप निकालें, तो माइनस जेड टू जो होगा ऊपर जेड टू को आप माइनस से मल्टीप्लाई करा दें तो minus plus two minus two हो जाएगा और ये प्लस थ्री माइनस थ्री हो जाएगा। तो अब हम माइनस जेड टू का Modulus निकालते हैं, तो ये बनेगा आपके पास माइनस टू का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर फोर प्लस नाइन और ये अंडर रूट थर्टीन, ये भी बराबर आ गया। उसके बाद उसके बाद z का Conjugate निकाल लेते हैं जेड टू का, तो Conjugate में जो है सिर्फ इमेजिनरी पार्ट की साइन चेंज होती है। तो पहले आपके पास रियल पार्ट है टू और इमेजिनरी पार्ट है आपके पास थ्री, तो थ्री जो है प्लस थ्री जो है वो माइनस थ्री हो जाएगा। अब हम इसका Modulus निकाल लेते हैं, टू का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर, तो ये फोर प्लस नाइन और ये अंडर रूट थर्टीन, ये भी बराबर आ गया। अब एक लास्ट रह गया हमारे पास जो Conjugate है हमारे पास, इसका नेगेटिव साइन का हमने Modulus निकालना है, तो इसको माइनस से मल्टीप्लाई कराते हैं तो टू प्लस टू जो है वो माइनस टू हो जाएगा और माइनस थ्री जो है वो प्लस थ्री हो जाएगा। तो माइनस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर और इसका भी वही आंसर आएगा four plus nine under root thirteen.
अच्छा, इस पार्ट में भी हमें जो है, अ, तीन Complex number दिए हुए हैं। तो पहला Complex number जो हमें दिया हुआ है z four minus three iota. अब इसको ये प्रूफ करना है कि आप एक Complex number का दो दफ़ा Conjugate लेंगे तो वापस वही Complex number आ जाएगा। तो मैं सबसे पहले एक दफ़ा इसका Complex number का Conjugate लेता हूँ। Conjugate में ये होता है कि real part as it is रहता है, इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज हो जाता है। तो माइनस थ्री था तो वो प्लस थ्री हो गया। फिर जो आपके पास ये आंसर आया हुआ है Conjugate का, इसका एक और दफ़ा Conjugate ले लेते हैं। तो ये four real part as it is रहेगा और प्लस थ्री है तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। तो अब ये दो दफ़ा Conjugate लिया है मैंने, ये मैंने एक, एक और दफ़ा Conjugate ले लिया। तो दो जब दफ़ा Conjugate लेने पर मेरे पास वापस वही z के बराबर आ गया। तो यानी कि z डबल Conjugate जो है वो वापस जो है आपके पास z के बराबर आ गया। तो ये इसमें प्रूफ करना था। बाकी के लिए भी हम लोग प्रूफ कर लेते हैं। एक z जो हमें गिवन है z one three minus two iota given है, तो इसका सबसे पहले z1 का Conjugate लेते हैं। Z1 बार जो जाएगा वो थ्री और imaginary number जो आपके पास माइनस टू है तो प्लस टू हो जाएगा ये। फिर ये जो आपके पास z बार है इसका एक और दफ़ा Conjugate लेते हैं। एक दफ़ा ये पहले Conjugate लिया था, एक और दफ़ा Conjugate ले लेते हैं। तो रियल पार्ट तो ऐसे ही रहेगा इसका और इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज हो जाएगा। तो प्लस टू है तो माइनस टू iota हो जाएगा। अच्छा, तो अब ये वापस आपके पास थ्री माइनस टू iota वापस जो आपके पास Complex number ही आ गया, जो गिवन Complex number था। तो z1 का डबल बार जो है वो वापस आपके पास z1 आ गया। लास्ट वाले को भी इसी तरह प्रूफ कर लेते हैं। Z2 गिवन है टू प्लस थ्री iota, इसका Conjugate लेते हैं। Real part as it is रहेगा और इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज हो जाएगा। अच्छा, एक और दफ़ा इसका Conjugate ले लेते हैं। पहले Conjugate लिया हुआ है, Conjugate का एक और Conjugate लेंगे तो real part as it is रहेगा, माइनस थ्री जो है वो प्लस थ्री है बन जाएगा आपके पास। तो यानी कि z2 का दो दफ़ा Conjugate लिया तो वो आपके पास वापस z के बराबर आ गया। अच्छा, इसके थर्ड पार्ट में भी हमें तीन जो है Complex number गिवन है। सबसे पहला Complex number स्टार्ट कर देते हैं z, और ये आपके पास फोर माइनस थ्री iota.
अब इसमें दो साइड्स हैं हमारे पास, एक लेफ़्ट हैंड साइड है, एक राइट हैंड साइड है, दोनों को सॉल्व करते हैं और फिर दोनों का आंसर बराबर आना चाहिए। तो सबसे पहले लेफ़्ट हैंड साइड रखते हैं हम लोग, z और z बार यानी कि z conjugate. तो मैंने रखा z four minus three iota और z बार जो होगा वो आपके पास इमेजिनरी पार्ट का जो आप साइन चेंज कर देंगे तो प्लस थ्री iota हो जाएगा वो। तो फोर माइनस थ्री iota था तो फोर प्लस थ्री iota हो जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे हमें एक फार्मूला नज़र आ रहा है, a plus b a minus b का फार्मूला नज़र आ रहा है, तो ये a plus b a minus b का फार्मूला जो आपके पास a square minus b square बन जाएगा। तो यानी कि फोर स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, बी जो आपके पास थ्री iota है इसका स्क्वायर। अच्छा, अब ये फोर फोर ज़ा सिक्सटीन हो जाएगा और ये माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा और iota स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पर, iota स्क्वायर माइनस वन के बराबर आ जाएगा आपके पास, और नाइन माइनस नाइन से मल्टीप्लाई होगा वो तो प्लस नाइन हो जाएगा और ये बराबर होगा ट्वेंटी फाइव के। अब ये हमने लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करी हुई है, अब राइट हैंड साइड सॉल्व कर लेते हैं। राइट हैंड साइड है आपके पास z Modulus का जो आप स्क्वायर कर लें, तो सबसे पहले Modulus निकाल लेते हैं। Modulus जो होता है वो होता है अंडर रूट रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर। तो रियल पार्ट है आपके पास फोर, इसका स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट है आपके पास माइनस थ्री, इसका स्क्वायर, और ये आपके पास आ जाएगा बराबर सिक्सटीन प्लस नाइन और ये आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी फाइव। और फिर आप इसको ट्वेंटी फाइव को फर्दर सॉल्व कर सकते हैं, ये फाइव हो जाएगा। तो आपके पास Modulus ऑफ z जो आ रहा है वो आपके पास फाइव आ रहा है। अब स्क्वायर बोथ साइड कर देते हैं, तो ये आपके पास Modulus ऑफ z जो है वो आपके पास ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड आपके पास राइट हैंड साइड के बराबर आ गई, तो ये बात लिख लेगा since left hand side is equals to right hand side, therefore Z z bar is equals to modulus of z का स्क्वायर। अच्छा, अब इसका सेकंड थर्ड पार्ट को जो अब हमने z2 से भी करना है, फिर z1 से भी करना है। अब इसको हम लोग z1 से कर लेते हैं। Z1 हमको गिवन है थ्री माइनस टू iota, तो लेफ़्ट हैंड साइड हम लोग स्टार्ट करते हैं। लेफ़्ट हैंड साइड है हमारे पास z और z बार, तो ये जाएगा थ्री, z की वैल्यू जो है थ्री माइनस टू iota, और z Conjugate जो होगा वो आपके पास होगा थ्री प्लस टू iota. सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का जो है वो साइन चेंज हो जाएगा Conjugate लेते हुए। ये आपको फिर से फॉर्मूला बन रहा है a plus b a minus b का, तो इसको हम लोग a square minus b square में बंद कर देते हैं फॉर्मूला। तो यानी कि ए का स्क्वायर यानी कि थ्री का स्क्वायर, फिर माइनस का साइन और बी का स्क्वायर। तो थ्री स्क्वायर जो होता है वो आपके पास होता है नाइन के बराबर, माइनस टू का स्क्वायर जो होता है फोर के बराबर, और iota स्क्वायर जो होता है वो आपके पास माइनस वन के बराबर। तो इस तरह से ये आपके पास फोर माइनस फोर जो है वो मल्टीप्लाई होकर माइनस वन से प्लस फोर बन जाएगा, और नाइन प्लस फोर जो है आपके पास थर्टीन आंसर आ जाएगा। ये लेफ्ट हैंड साइड हो गई, राइट हैंड साइड कर लेते हैं। राइट हैंड साइड में है कि आप Modulus ऑफ जेड स्क्वायर निकालें। तो सबसे पहले हम लोग Modulus ऑफ जेड देख लेते हैं। वो होता है आपके पास रियल पार्ट का square under root real part का स्क्वायर, तो रियल पार्ट है आपके पास थ्री इसका स्क्वायर, फिर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर। अच्छा, स्क्वायर बोथ साइड कर देते हैं यहीं पर ही, Modulus का स्क्वायर निकालना है तो स्क्वायर बोथ साइड कर देते हैं। तो आपके पास ये Modulus जेड स्क्वायर जो आ जाएगा, ये अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो ये थ्री का स्क्वायर नाइन आ जाएगा और फिर प्लस टू का स्क्वायर जो है फोर आ जाएगा, माइनस टू का स्क्वायर फोर, तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा थर्टीन। तो लेफ्ट हैंड साइड आपके पास राइट हैंड साइड के बराबर आ गई है।
So therefore z और z bar is equals to z one के Modulus के स्क्वायर के बराबर होता है ये। अब इसी को z, z to से कर लेते हैं एक दफ़ा इसी सवाल को। तो z2 हमें गिवन है two plus three iota. Left hand side हम लोग रख लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड है हमारे पास z और z बार। तो z है हमारे पास टू प्लस थ्री iota, और अगर इसका Conjugate लें तो टू माइनस थ्री iota बनेगा। इमेजिनरी पार्ट का जो है साइन चेंज हो जाएगा सिर्फ। अभी आपको a plus b a minus b का फार्मूला मिल रहा है आपको, तो इसको फार्मूले से ओपन कर लेते हैं। ए का स्क्वायर, फिर माइनस का साइन आता है, फिर बी का स्क्वायर। अब इसको डायरेक्ट सॉल्व कर लेते हैं। टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन और iota स्क्वायर जो है माइनस वन के बराबर हो जाएगा। फिर इसको भी डायरेक्ट सॉल्व कर लेते हैं। Nine minus nine multiply by minus one तो ये प्लस नाइन हो जाएगा, यानी कि फोर प्लस नाइन, और ये आपके पास जेड जेड बार जो आ जाएगा आपके पास थर्टीन आ जाएगा। अब राइट हैंड साइड कर लेते हैं इसकी। उसमें आपने Modulus ऑफ जेड का इस होल स्क्वायर निकालना है। तो Modulus ऑफ जेड आपके पास होता है अंडर रूट रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर। और अब जो हम लोग इसको स्क्वायर बोथ साइड भी कर देते हैं क्योंकि हमें Modulus का स्क्वायर चाहिए। अच्छा, टू का स्क्वायर फोर होता है प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, और ये होल स्क्वायर करा था मैंने तो ये दोनों के ऊपर साइड पे स्क्वायर आ जाएगा। तो इधर तो ये z Modulus स्क्वायर रहेगा, ये अंडर रूट से ये कैंसिल होगा, और ये फोर प्लस नाइन जो आपके पास थर्टीन आ जाएगा। तो अब लेफ्ट हैंड साइड आपके पास राइट हैंड साइड के बराबर आ गई, इसका मतलब है ये वेरीफाई हो गया। अच्छा, अब इसमें हमें जो है z1 और z2 Complex number use करने हैं। तो सबसे पहले मैं लेफ्ट हैंड साइड स्टार्ट करता हूँ। लेफ्ट हैंड साइड में आपके पास है z1 plus z two का होल बार है। तो होल बार का ये मतलब है कि सबसे पहले आपने z1 plus z two करना है। तो z1 plus z two करेंगे आप, तो z1 जो आपके पास है three minus two iota और फिर प्लस का साइन आएगा आपके पास टू प्लस थ्री iota. अब इन दोनों को ऐड कराएंगे तो रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ ऐड हो जाएगा और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के साथ, तो ये हो जाएगा थ्री प्लस टू और रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ लिखा मैंने और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के साथ लिखा। तो z one plus z two जो है हमारे पास बराबर होगा थ्री प्लस टू फाइव हो जाएगा और थ्री माइनस टू आपके पास iota हो जाएगा, वन iota, तो ये प्लस iota हो गया। अब इसका Conjugate ले लेते हैं। Z one plus z two का आपके पास एक सिंप्लीफाइड आंसर आ गया है ए प्लस बी iota की फॉर्म में। इसका आप Conjugate लेते हैं तो Conjugate का मतलब होता है कि real part as it is रहेगा और इमेजिनरी पार्ट जो है आपके पास उसका साइन चेंज हो जाएगा। तो ये हो गई हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड। अब राइट हैंड साइड स्टार्ट करते हैं। राइट हैंड साइड में ये है कि आप z1 का Conjugate लें तो z1 का Conjugate आपके पास आता है, z1 जो आपके पास थ्री माइनस टू iota है, तो ये हो जाएगा three plus two iota. Imaginary part का जो है साइन चेंज हो जाएगा। इसी तरह आपके पास है z2, वो है आपके पास टू, z2 Conjugate जो होगा वो आपके पास होगा टू माइनस थ्री iota. Z two आपके पास टू प्लस थ्री iota लिखा हुआ है, तो इसका इमेजिनरी पार्ट का जो आप साइन चेंज करेंगे तो टू माइनस थ्री iota हो जाएगा। अब इसको इंडिविजुअली Conjugate करा आपने और फिर इसको ऐड करा देंगे, z one conjugate z two conjugate, तो ये आपके पास आंसर आएगा three plus two iota, conjugate add करा रहे हैं, और फिर plus two minus three iota, तो ये हो जाएगा आपके पास फाइव, फाइव माइनस iota ये आंसर आ गया। Z one bar plus z two bar, तो इसका आंसर जो फाइव माइनस iota आ गया। और आपके पास left hand side is equals to right hand side आ गई, इसका मतलब है ये प्रॉपर्टी भी होल्ड करती है। So therefore z one plus z two का होल बार जो है बराबर होगा z one bar plus z two bar. अच्छा, इस सवाल में हमें z1 और z2 यूज़ करना है, तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड स्टार्ट कर देते हैं हम लोग। Z one multiply by z two करना है सबसे पहले, और जो आंसर आएगा उसका Conjugate कर लेंगे। तो z one multiply by z two, तो z1 है हमारे पास थ्री माइनस टू iota, और z2 जो है वो टू प्लस थ्री iota. इनको मल्टीप्लाई करा लेते हैं, पहले थ्री को एक ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करा लेता हूँ अगले वाले, फिर उसके बाद माइनस टू iota को नेक्स्ट ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करा लेता हूँ, फिर थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा nine iota, minus two multiply by two minus four iota, minus two multiply by three तो माइनस सिक्स, और iota मल्टीप्लाई बाय iota तो ये iota स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा six, nine minus four iota जो है वो इमेजनरी पार्ट जो है वो ऐड हो जाएंगे, तो ये आपके पास प्लस फाइव iota हो जाएगा। और फिर माइनस सिक्स iota स्क्वायर जो होता है वो माइनस वन के बराबर होता है, ये six plus five iota plus six, फिर इसको फर्दर सिक्स प्लस सिक्स ये रियल दो रियल नंबर ऐड हो जाएंगे तो ये ट्वेल्व हो जाएगा प्लस फाइव iota. तो ये आ गया आपके पास जेड वन और जेड टू। अब इसका आपने Conjugate लेना है, जेड वन जेड टू का होल Conjugate जो होगा, real part as it is लिख देंगे आप और इमेजनरी पार्ट का साइन चेंज कर देंगे। ये हो गई हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड। अब राइट हैंड साइड में आपने ये करना है कि पहले Conjugate लेना है, तो जेड वन का Conjugate हम सबसे पहले ले लेते हैं। जेड वन का Conjugate जो है वो आपके पास है, जेड वन जो आपके पास थ्री माइनस टू iota है, तो ये थ्री प्लस टू iota हो जाएगा। सिर्फ इमेजनरी पार्ट का जो आप साइन चेंज करेंगे सिर्फ। अच्छा, इसी तरह जेड टू का Conjugate ले लेते हैं। जेड टू जो है वो आपके पास टू प्लस थ्री iota है, तो ये हो जाएगा टू माइनस थ्री iota. अब हम इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, Z one bar multiply by Z two bar, तो ये हो जाएगा three plus two iota two minus three iota. अब इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम लोग, तो पहले थ्री को अगले ब्रैकेट से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और फिर प्लस टू iota को नेक्स्ट ब्रैकेट से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। अच्छा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन iota, उसके बाद टू टू ज़ा फोर प्लस फोर iota, उसके बाद थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस माइनस माइनस और iota स्क्वायर।
सिक्स एज इट इज़ आ गया। अब ये इमेजिनरी पार्ट जो है वो ऐड हो जाएंगे, तो माइनस नाइन प्लस फोर जो है माइनस फाइव iota के बराबर आ जाएगा। अच्छा, ये iota स्क्वायर जो है ये माइनस वन के बराबर होगा और minus one multiply by minus six तो ये प्लस सिक्स हो जाएगा। तो अब इसका रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ ऐड हो जाएगा, तो सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व हो जाएगा और फिर माइनस फाइव iota. तो अब आपके पास लेफ़्ट हैंड साइड जो है वो राइट हैंड साइड के बराबर आ गई है। तो इसका ये मतलब है कि z one multiply by z two का होल बार जो है बराबर होगा individual z one bar multiply by z two bar के बराबर हो जाएगा। अच्छा, इसमें भी हमने z1 और z2 को यूज़ करना है। तो सबसे पहले लेफ़्ट हैंड साइड स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो लेफ़्ट हैंड साइड में ये लिखा हुआ है कि सबसे पहले आप z1 divided by z2 ये फाइंड आउट करें और जो भी आंसर आएगा फिर उसका होल बार ले लेंगे हम लोग। तो z1 जो हमारे पास है थ्री माइनस टू iota और टू प्लस थ्री iota. अब इसको सिंप्लीफाई करने के लिए आपको पता है कि ये नीचे से आपने iota हटाना होता है, तो रैशनलाइज इसको करेंगे तो इसको Conjugate से मल्टीप्लाई और डिवाइड करा देंगे, जो भी डिनोमिनेटर है उसके Conjugate से। तो डिनोमिनेटर है आपके पास टू प्लस थ्री iota, तो इसका Conjugate जो होगा वो होगा आपके पास टू माइनस थ्री iota. तो इससे हम मल्टीप्लाई और डिवाइड करा देंगे। अच्छा, नीचे आपको एक फार्मूला मिलेगा a plus b a minus b का, टू प्लस थ्री iota और टू माइनस थ्री iota. ये आपको नीचे एक फार्मूला मिल गया और ऊपर आपको एक मल्टीप्लिकेशन मिल रही है। नीचे हम फार्मूला ओपन कर लेते हैं, a square minus b square, तो ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। ऊपर हम मल्टीप्लाई करा देते हैं, पहले थ्री को दूसरे वाले ब्रैकेट से मल्टीप्लाई कराते हैं, तो थ्री टू ज़ा सिक्स और माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन, अब माइनस टू iota को दूसरे वाले ब्रैकेट से मल्टीप्लाई कराते हैं, तो टू टू ज़ा फोर, तो माइनस फोर iota और माइनस माइनस प्लस और टू थ्री ज़ा सिक्स और iota स्क्वायर। इसको और फर्दर सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा आपके पास नीचे four minus nine iota square जो है माइनस वन के बराबर हो जाएगा, ऊपर आएगा आपके पास सिक्स और minus nine iota minus four iota जो है आपके पास माइनस थर्टीन iota बन जाएगा। सिक्स iota स्क्वायर जो है वो माइनस वन के बराबर हो गया। और फर्दर सिंप्लीफाई कर देते हैं, ये हो जाएगा फोर प्लस नाइन नीचे, ऊपर आएगा सिक्स माइनस थर्टीन iota और माइनस सिक्स, सिक्स और सिक्स ऊपर कैंसिल हो रहे हैं तो आपके पास आंसर बनेगा माइनस थर्टीन iota और डिवाइडेड बाय थर्टीन। तो आपके पास एक आंसर आ रहा है माइनस iota. अब ये आपके पास आंसर आ गया है, एक सिंप्लीफाइड आंसर। ये है Z one upon Z two का आंसर। इसका हमने Conjugate लेना है, तो Z one upon Z two का अगर हम लोग होल Conjugate लेंगे, इमेजिनरी पार्ट का जो आपके पास साइन चेंज हो जाएगा, तो इमेजिनरी पार्ट जो है वो आपके पास, अ, माइनस iota है तो वो प्लस iota हो जाएगा आपके पास। तो Z one upon Z two का होल बार जो आया है वो हमारे पास आया है iota. अब हम स्टार्ट करते हैं right hand side. Right hand side में आपके पास है जेड वन का bar divided by Z two bar. तो जेड वन बार जो होगा आपके पास, जेड वन जो आपके पास थ्री माइनस टू iota है तो ये थ्री प्लस टू iota हो जाएगा, और टू प्लस थ्री iota है जेड टू तो ये टू माइनस थ्री iota हो जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई करने के लिए आपने करना ये है कि नीचे से iota ख़त्म करना है, तो आप इसका Conjugate मल्टीप्लाई डिवाइड कराएंगे, मल्टीप्लाई बाय इसका डिनोमिनेटर का Conjugate जो होगा टू माइनस थ्री iota लिखा हुआ है तो टू प्लस थ्री iota हो जाएगा।
अच्छा, अब जो है वो हम इसको डायरेक्ट ज़रा इसके आंसर लिखते हैं। नीचे आपको एक फार्मूला मिल रहा है ए माइनस बी और ए प्लस बी का फार्मूला मिल रहा है। A minus B multiply by A plus B का फार्मूला मिल रहा है, तो होता है A square minus B square, A square minus B का स्क्वायर। ऊपर आपको एक मल्टीप्लिकेशन मिल रही है थ्री प्लस टू iota और टू प्लस थ्री iota. तो अब मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई करा देता हूँ, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर टू iota को अगले ब्रैकेट से मल्टीप्लाई कराता हूँ, टू टू ज़ा फोर और टू थ्री ज़ा सिक्स और iota स्क्वायर। नीचे आपको मिल रहा है four minus nine iota square जो है माइनस वन के बराबर हो जाएगा। अच्छा, इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये सिक्स imaginary number ऐड होंगे तो plus thirteen iota, nine plus four जो है थर्टीन iota हो जाएगा, और ये iota स्क्वायर माइनस वन के बराबर बनेगा और ये माइनस सिक्स कर देगा इस तरह से, plus six multiply by minus one तो ये माइनस सिक्स हो जाएगा। अच्छा, नीचे आपके पास फोर प्लस नाइन आ जाएगा, तो ये सिक्स और माइनस सिक्स कैंसिल होंगे तो आपके पास आएगा thirteen iota divided by four plus nine thirteen, तो ये आ गया आपके पास iota. तो अब आपके पास लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हो गई हैं, तो इसका मतलब ये है कि Z one divided by Z two इसका होल बार किया जाए वो बराबर आता है इंडिविजुअल बार के, Z one bar divided by Z two bar.